तो ये बात है उस समाने की बदल लो माई बदल लो तीन साल हो गए अब तो इंट्रो बदल लो नहीं स्टोरी टाइम तुम्हें पता है जब भी मैं को स्टोरी टाइम वीडियो बनाता हूँ न मेरे मन में हमेशा जिसको हम काजू कतली के नाम से जानते हैं उसके बारे में कोई वीडियो बनातो तो और जादा डर लगता है आज से 8 साल पहले गल्फरंड हुआ गरती थी तो कहीं पुलिस कंप्लेंटी ना कर दे अए मैं बस यही सोचता था कि ऑष्टो मेरी वीडियो ना ही देखती हो यहां उसकी शादी होचेए तो इससे पहले कि में लग कमेंट्स में लिखोगे तु आज भी उसके प्यार में पागल है वह बहुत पुरानी कानी है, it is history man अभी जो recent वाली काजू गतली वाली वीडियो थी उसको देखने के बाद उसने मेरे को ये text करा काश तू हमारी academic rivalry के बारे में भी बता देता so your fans will know that you weren't just a noob but a smart noob, lol यार मुझे noob बुला रही है जब बेज जती है इस message को पढ़के मेरे को याद है कि हाँ मेरे और काजू गतली के बीच में actually एक बहुत ही must academic rivalry चलती थी जिससे related है हमारी आज की story है content ही content देख रहे हो और जगह से content निकालेगा थारा भाही निष्चे ये story start होती है class third में जब मैं था class third में जब हम आते है ना तो हमारे school वाले ranks वगयरा declare करना शुरू कर देते है तो हमारी school life में first time ever ऐसे ranks declare हुई and मेरी rank आई second तो मुझे इस बात का बड़ा अचंभा हुआ कि यार मैं तो topper था मेरी नजरों में तो मैं सबसे आधा intelligent था तो मैं second कैसे आया first कैसे नहीं आया और first कौन आई थी लड़की लड़की होगी लेकिन कौन सी लड़की वो जो मैंने तुम्हें एक पहले वीडियो में बताया था मेरे life का first crush थी स्वाती anyways third class खता हुई हम class fourth में आया अब तो मैंने ठान लिया था कि भाई अब कुछ भी हो जाए इस साल तो मैं first आऊं गई मैं बहुत competitive था मुझे first आना था पूरे साल महनत करी पढ़ाई करी and again to my disappointment मैं third आया क्यों क्योंकि मेरे से आगे दो लड़किया लटिका और ईशा and मैं third रहे गया बेचारा फिर से अब तो मैंने ना ऐसे संकल्प द्रिड निश्चे कर लिया देख रहे हो पन देख रहे हो मेरा नाम निश्चे है क्योंकि मैंने निश्चे कर लिया कि कुछ भी हो जाए class fifth में तो अब मैंने first आना ही आना है class fifth में पहली बार मैं और काजुकतली same section में हुए थे and class fifth में हमारी class teacher होती थी नीती माम मैं नीती माम को इंप्रेस करने के लिए बहुत ऐसा कोशिश करता था क्योंकि मैंने एक चीज पिछले दो साल में ये देख ली थी भी कर दिये मैंने classroom भी clean कर दिया मैंने ये कर दिया वो कर दिया फलाना ढमकाना सब लड़किया ना ऐसे टीचर्स पर impression बहुत अच्छे बनाती थी तो मैंने भी अब ये डिसाइड कर लिया था कि मैं भी नीती माम पर बहुत अच्छा था तो सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा था और इस बार तो मैं सर्टन था भाई कुछ भी हो जाए फॉस्ट ही आऊंगा फिफ्ट का पहला सेमेस्टर हुआ मैं नहीं आया फॉस्ट तो फाइनल टर्म में भी कहां से आना था अल्टिमेटली मैं क्लास फिफ्ट में भी नहीं आया फॉस्ट और क्लास फिफ्ट में फॉस्ट कौन आया काजू गतली तो अभी मेरे को ना जलन होने लग गई मैं था बहुत ज्यादा कंपेटिटिव बच्पन से ऐसा गुसा आता था कि यार तिनी महनत करी मैंने सब टीचर्स में इंप्रेशन में आया फिर भी मैं है का जुकतली और मेरी थ़र्ड क्लास की फ्रस्ट मेरी लाइफ की क्रश्थी सवाथी। हम तीनों सेम सेक्शन में एंड हम तीनों अपने क्लास के टॉपर्स फोर्स्ट हुआ ह्थी है का जुकतली मैं ए सेकेंड पॉंस अगें मैं डिसपोइटेड भाई वही हो रहा है हर लड़कियां जो है वो languages में मेरे से जादा आगे निकल जाती है मेरे math, science, sst ती तीनों में अच्छे नमबर आते थे लेकिन English Hindi में मैं हमेशा रहता था मेरे को कभी ऐसा ना वो essay writing, articles, letters वग्यारा मेरे को कभी वो चीजे पसंद आई नहीं और जो चीज मेरे को पसंद नहीं थी फलाना ढ़िमकाना ये सब में लड़कियां हमेशा अच्छी होती थी मलब at least मुझ से तो much much better तो मेरे साथ वह हुआ फॉर्स टर्म में मैं नहीं आया फॉर्स लेकिन सेकंड टर्म में English के पेपर वाले दिन हमारे ना पेपर स्टार्ट होने से पहले attendance होती थी तो roll call होई जै उसने English का वेपर मिस कर दिया जिसकी वज़त से ultimately काजू कतली second term में first नहीं आई और कौन आया first मैं finally अपनी life में third class से जो मैं efforts कर रहा था मेहनत कर रहा था शिदत से जिस चीज को chase कर रहा था वो finally अब हो चुकी थी इतनी शिदत से मैंने तुम्हें पाने की कोशिश की है second term में अपून first आगे ला था लेकिन अभी final term बाकी था अब third term आया और हमारे जो final scores लगते थे वो ऐसे होते थे first term के 10% second term के 15% and final term के 75% लगते थे in the final score तो अब काजू कतली ने जो second term में English का paper नहीं दिया था उसकी ultimately final score आया मेरी percentage आई 94.5% and काजू कतली के आई थी कुछ 92% and अगर English के exam के 15% में वो add भी कर लेता तब भी काजू कतली जो है वो first नहीं आती पर यह चीज वो मानने को तयार नहीं थी वो मुझे बस यहीं taunt करती थी कि तू सिरफ first इसलिए आया है क्योंकि मैंने second term में English का paper न ब्ला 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 तो मेरी एक वो जो achievement थी ना कि मैं अपनी life में first time first आ गया था किसी class में उसकी value खतम हो गई एल लग गए even after scoring 100 on 100 in maths तीनो टर्म में जी हां मेरे maths में 7th class में तीनो टर्म में first term, second term, third term, तीनो में 100 on 100 थे जो maths की teacher थी ना जो paper बनाती थी वो मेरे को tuition बढाती थी यह चीज किसी को नहीं पता होगी school में पर Millie Ma'am जो है वो मुझे maths की tuition पढाती थी वो ही हमारी maths की teacher भी होती थी इसलिए मेरे 7th के तीनो टर्म में 100 में से 100 आयते एसा नहीं बोल रहा मैं कि वो मेरे को आखे पूरा paper ही बता देती थी लेकिन because she was the maths teacher तो उनको पता होता था कि किस type के question आने की probability ज्यादा है तो इसलिए मेरी practice ज्यादा करा देती थी वो समझ रहे ना समझ रहा यह मेरी जिंदगी में एक डाग स्कार रह गया कि मैं पूरे 3rd से लेके 12 तक सिरफ एक बार 1st आया और वो भी इसलिए क्योंकि मेरा प्रती दुहंदी मेरा ओपोनेंट जो है वो चुट्टी पे था मस्तफ इसमें मेरी क्या गलती है या बट मेभी का जुगतली वो उस राइट क्योंकि 8th class में का जुगतली और मैं फिर से अचीवमेंट की इजट नी कर रहा नहीं नहीं मैं आता मैंने महनत करी थी 1st आरे के लिए अन्यवेस गाइस आप यू गाइस इंजोए इस तुरी तैम वीडियो इस तो लाइक कर देना इसी बात पे आई विल सी यू गाइस इन नेक्स वीडियो तब तब के लिए अचीव